हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं तेरह नंबर चैप्टर का एग्जाम्पल नंबर सात। पीछे वाले क्लास से अगर आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से प्रत्येक क्लास को फॉलो कर सकते हैं। अब जो नया सिलेबस आया है उसी पे आधारित हमारी कंटिन्यू क्लास रहेगी। तो जो दो हज़ार चौबीस के लिए न्यू सिलेबस है, संशोधित सिलेबस पे ही आधारित क्लासें रहेगी। जो चैप्टर जो एक्सरसाइज हट गई है वो उनको नहीं करवाया जाएगा। Is that clear? तो बेफिक्र रहें, निश्चित रूप से कंटिन्यूटी बना के रखें। पढ़ लेते हैं एग्जाम्पल नंबर सात में हमें क्या दे रखा है कि किसी स्कूल की कक्षा दस की इक्यावन लड़कियों की ऊंचाइयों का एक सर्वेक्षण किया गया, निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए। अब इसने बोला इक्यावन लड़कियां हैं और ये आंकड़ा दे रखा है चार ग्यारह उनतीस चालीस छियालीस इक्यावन, लास्ट इक्यावन बैठ रहा है। इसका मतलब ये क्या दे दिया आपको, बताओ रे, क्या दे दिया? सीएफ दे दिया, संचय बारंबारता दे दी। हमें इसमें बारंबारता निकालनी पड़ेगी, ध्यान रखना। ये भी आपको क्रम दे रखा है एक सौ चालीस से कम, एक सौ पैंतालीस से कम, एक सौ पचास से कम। कितने कितने का अंतर है? पाँच पाँच का है। तो पहला लिख सकते हैं अपन एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस, दूसरा लिख सकते हैं एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस। तो वो हमने टेबल अच्छे से बना रखी है, एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस, एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचास। और इधर लड़कियों की संख्या सी एफ का मान दे रखा है, हमें निकालना है एफ का मान, संचय बारंबारता। सेम पहले का पहला सेम आ जाएगा, नीचे वाले में से ऊपर वाला घटा दो, ग्यारह में से चार घटाओगे तो सात बचेगा, उनतीस में से ग्यारह घटाओगे तो अट्ठारह बचेगा, चालीस में से उनतीस को घटाओगे तो ग्यारह बचेगा, छियालीस में से चालीस को घटाओगे तो छः बचेगा, और इक्यावन में से छियालीस को घटाओगे तो पाँच बचेगा। जोड़ के देख लेना, सारा रिजल्ट आपका क्या आ जाएगा, एकदम सही लिखा, इक्यावन आएगा। अब यहां पे लिखेंगे, यहां टोटल्स कितना है, n is equal to कितना है, इक्यावन, यहां n बटे दो यानी इक्यावन बटे दो कितना आ जाएगा, पच्चीस दशमलव पाँच से ठीक बड़ी बड़ी सी एफ कितनी हो जाएगी बताओ, इक्यावन बटे दो यानी पच्चीस दशमलव पाँच से ठीक बड़ी सी एफ ये हो जाएगी आपकी उनतीस हो जाएगी। C F is equal to उनतीस होगी, क्या होगी, उनतीस होगी। तब वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल क्या रहेगा, एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचास रहेगा, तो L का मान कितना होगा? 145, H का मान कितना होगा? 5, F का मान कितना होगा? फ्रीक्वेंसी इसके सामने 18 दे रखी है, और CF का मान क्या होगा? संचय बारंबारता उनतीस से ठीक ऊपर वाली कितनी हो जाएगी? 11 हो जाएगी। ठीक है, अब फॉर्मूला क्या होता है, आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है इसमें माध्यक ऊंचाई ज्ञात करना, माध्यक निकालना है तो median m is equal to क्या होता है, L प्लस यहां से होता है एन बटे दो माइनस में सी एफ अपॉन में एफ मल्टीप्लाई में एच, वैल्यू रख देते हैं। एल का मान है 145 प्लस में ये हो जाएगा एन बटा दो, कितना हो जाएगा पच्चीस दशमलव पाँच माइनस में सी एफ का मान कितना है ग्यारह डिवाइड बाय एफ का मान कितना है अठारह और मल्टीप्लाई एच का मान कितना है पाँच। तो m is equal to कितना होगा एक सौ पैंतालीस प्लस पच्चीस दशमलव पाँच में से ग्यारह घटाएंगे तो दशमलव पाँच आएगा और ये बचेगा चार चौदह, एक सौ पैंतालीस गुणा में पाँच और ये आपको करना है अट्ठारह, दशमलव हटाओगे तो नीचे जीरो लग जाएगा, नीचे जीरो लग जाएगा। अब ये शायद कट जाएगा, किससे कटेगा? पाँच से कटेगा, पाँच एकम पाँच अट्ठारह, पाँच तीन पंद्रह, बच गया तीन, छः पाँच तीस, छत्तीस से हो गया। तो ये रिजल्ट हो गया एक सौ पैंतालीस प्लस में एक सौ पैंतालीस में आपको क्या करना है, छत्तीस का डिवाइड कर। अब एक सौ पैंतालीस में छत्तीस का भाग दोगे चार दशमलव जीरो तीन आएगा। अब इसको जोड़ दो, एक सौ पैंतालीस और चार एक सौ उनचास हो जाएंगे, एक सौ उनचास दशमलव जीरो तीन इसका क्या बन जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा। Is that clear? एक सौ उनचास दशमलव जीरो तीन सेंटीमीटर इसकी माध्य माध्यक ऊंचाई हो जाएगी, माध्य माध्यक ऊंचाई हो जाएगी। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर ये आठ दे रखा है, शानदार एग्जाम्पल है, पर पहले एग्जाम्पल को पढ़ लेते हैं क्या दे रखा है, इसके बाद में देखते हैं प्रोसेस। ये देखिएगा, ये आपके सामने आ चुका है। निम्नलिखित आंकड़ों का माध्यक 525 है, ठीक है। यदि बारंबारताओं का योग 100 है, ये टोटल मिला के कितनी है, 100 है, तो x और y का मान ज्ञात कीजिए। यानी आपको यहां से m का मान दे दिया, m का मान कितना है, 525 दे रखा है। M का मान 525 है तो वो किसके बीच में आएगा, 500 से 600 के बीच में, 500 से 600 के बीच में हो जाएगा। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये हो जाएगा। ये आपका वर्ग अंतराल आएगा, ये आपका एफ का मान आएगा। Is that clear? चलिएगा टेबल तैयार कर लेते हैं, संचय बारंबारता करते हैं। तो यहां से क्या रिजल्ट होगा, आप लिखेंगे दो का दो लिखेंगे, दो प्लस में पाँच सात लिखेंगे, सात प्लस में आप लिख देंगे एक्स, सात प्लस एक्स प्लस बारह यानी उन्नीस प्लस एक्स, उन्नीस और सत्रह को जोड़ देंगे, नौ सात सोलह छत्तीस, छत्तीस प्लस में एक्स, ये कितना हो जाएगा छप्पन प्लस में एक्स, और ये हो जाएगा हमारे पास में छप्पन प्लस एक्स प्लस वाई, छप्पन में चार को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा पैंसठ प्लस एक्स प्लस वाई, और ये हो जाएगा पैंसठ और चार कितने हो जाएंगे सत्तर, सत्तर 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 दो बहत्तर, ये हो जाएगा बहत्तर प्लस एक्स प्लस वाई, और ये हो जाएगा छहत्तर plus x plus y. Is that clear? आपको मीडियन दे रखा है, एम का मान कितना है 525 है, और 525 कौन से वर्ग अंतराल के अंतर्गत आता है, 500 से 600 के बीच में आएगा, 500 से 600 के बीच में आएगा। तो लिखेंगे यहाँ L is equal to निम्न सीमा कितनी हो जाएगी 500 हो जाएगी, F का मान कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा, और CF का मान इससे ठीक ऊपर वाली वैल्यू हो जाएगी 36 प्लस में x होगी। जबकि इसका योग कितना दे रखा है, इसका सम कितना दे रखा है टोटल कुल मिला के, ये रिजल्ट आपको दे रखा है n is equal to hundred दे रखा है। ये वैल्यू और ये वैल्यू बराबर होनी चाहिए, यही तो होता है CF में, यही तो होता है। तो लिखेंगे यहाँ h का मान और लिखो, एक मिनट, ये सारा आंकड़ा पहले लिख दो। H is equal to कितना होगा 100 होगा, F का मान CF का मान ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है ठीक है। N बटे दो कितना होगा सौ बटे दो, ये हो गया। अब लिखेंगे यहां छिहत्तर plus x plus y is equal to सौ होना चाहिए, तो यहां से x plus y is equal to सौ माइनस में छिहत्तर, तो रिजल्ट कितना होगा x plus y is equal to कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। इक्वेशन नंबर क्या आ रही है एक आ रही है, इक्वेशन नंबर क्या आ रही है एक आ गई। अब मीडियन का फॉर्मूला होता है m is equal to L plus N बटे दो माइनस में सी एफ अपॉन में एफ और मल्टीप्लाई में क्या है एच है, मल्टीप्लाई में एच है, ये वैल्यू रख देते हैं। देखो क्या होगा, मीडियन का मान 525 दे रखा है, इज इक्वल टू एल का वैल्यू कितना है, एल का वैल्यू कितना है, एल का मान अभी देखा था 500 है, प्लस में एन बटे दो यानी सौ, सौ माइनस में सी एफ का मान छत्तीस, ये ऊपर वाला वैल्यू छत्तीस प्लस में एक्स, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस एक्स हो जाएगा, अपॉन में एफ का मान कितना है बीस और एच का मान कितना है सौ। ये काट दो, बीस एकम बीस, बीस पाँच सौ, पाँच सौ इधर आ जाएगा, तो ये पाँच सौ पच्चीस है, माइनस के पाँच सौ इधर आके माइनस का बन गया, सौ माइनस में छत्तीस करोगे तो चौंसठ आएगा और माइनस में एक्स हो जाएगा, और गुणा में क्या चल रहा है पाँच चल रहा है, ये हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस माइनस में पाँच सौ पच्चीस बनेगा, पाँच इधर आ जाएगा, गुणा में है तो भाग में आ जाएगा, ये देखो पाँच गुणा में है भाग में आ जाएगा अभी, तो यहाँ पे भाग में आ गया, is equal to क्या है चौंसठ माइनस में एक्स, तो यहाँ से रिजल्ट निकलेगा पाँच is equal to चौंसठ माइनस में एक्स, माइनस के एक्स को इधर लेके आते हैं प्लस का हो जाएगा, और ये हो जाएगा चौंसठ माइनस में चौंसठ, नहीं ये सौ कैसे लिख दिया, सौ तो होगा ही नहीं, एन बटे दो करना है तो पचास करो, यहाँ से पचास करना पड़ेगा, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन गलत कर दिया ना, जल्दबाजी में इस प्रकार से गलती मत कर देना। एन बटे दो करना है तो ये पचास होगा, पचास में से छत्तीस चौदह बनेगा, कितना बनेगा भाई चौदह माइनस में एक्स आ रहा है, चौदह माइनस में एक्स आ रहा है, ये आ जाएगा चौदह माइनस में पाँच, रिजल्ट एक्स का वैल्यूज कितना होगा नौ होगा, एक्स का वैल्यूज कितना आएगा नौ आएगा। अब देखो एक्स का वैल्यू नौ है तो एक से क्या हो जाएगा, लिखेंगे यदि x is equal to नौ हो तो, हमें x और y की वैल्यू ज्ञात करनी थी, x is equal to नौ हो तो एक से आप जान गए कि x plus y is equal to चौबीस हो गया, तो यहाँ से y is equal to चौबीस माइनस में नौ, चौबीस में से नौ घटाओगे तो पंद्रह आ जाएगा, तो y का मान कितना होगा पंद्रह और x का मान कितना होगा नौ हो जाएगा। सभी विद्यार्थियों के समझ में आया? एक बार पुनः दोबारा आपके सामने आ जाता है टेबल, आपको दे रखा है 525 m का मान, L का मान आपने देख लिया कि 525 किस किस के अंतराल के बीच में है, 500 से 600 के बीच में है, तो वर्ग अंतराल 500 से 600 होगा। L का वैल्यू 500 हो जाएगा निम्नतम सीमा वर्ग अंतराल की। F का मान इसके सामने बारंबारता का मान, सी एफ का मान छप्पन प्लस एक्स से ऊपर वाली 36 प्लस में एक्स, और एच का मान 100 हो गया। यहाँ पे छिहत्तर plus x plus y is equal to हमें दे रखा है 100 टोटल्स, तो यहाँ से x plus y is equal to सौ माइनस में छिहत्तर तो चौबीस बचेगा। अब हमने फॉर्मूला रख दिया और फॉर्मूले में एन बटा दो का मान हमने पहले सौ रख दिया था, वो कि गलत था। एन का मान सौ है, एन बटे दो का मान करना था सौ बटे दो यानी पचास हो जाएगा। इस प्रकार से ये कैलकुलेशन करोगे आपके पास में ये क्वेश्चन बनेगा इजी, एकदम क्लियर। ये चैप्टर पूरा हो चुका है, इसके सारे कंप्लीट एग्जाम्पल है वो कंप्लीट हो चुके हैं, एक्सरसाइज इसकी कंप्लीट हो चुकी है।
ठीक है, जो संशोधित पाठ्यक्रम है वह उतना ही आपसे पूछा जाएगा, उतना ही करवा रहा हूँ। Is that clear? तो इसके बाद में नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए चैप्टर के साथ में। आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।